Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट ये वीडियो होने वाला है लर्निंग पर्सपेक्टिव से। बहुत सारे लोग जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर होते हैं वो मार्केट में PROFIT BOOK करने की सोचते हैं जब स्टॉक बहुत पीक पे जा चुका होता है और उनको लगता है अब ये ओवर वैल्यूड हो चुका है, अब चीजें खिंच रही हैं, मतलब बहुत ज्यादा भाग चुका है, अब जो है PROFIT BOOK कर लेना चाहिए या फिर पोजीशन रिड्यूस कर लेनी चाहिए या फिर स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉसेस बिल्कुल लगा लेने चाहिए। देखिए ये सारी बातें मैं आपको क्यों कह रहा हूं, स्टॉप लॉसेस, RISK MANAGEMENT. देखिए मार्केट में जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है ना, स्टार्टिंग में जब आपको चीज़ों का पता नहीं होता, आप नए नए होते हो, तो उस टाइम पे आप सोचते हो एनालिसिस करना बहुत इंपॉर्टेंट है कि मैं ये देखने लग जाऊं कि प्राइस किस तरह मूव करने कर रहा है, डायरेक्शन अभी क्या चल रही है, ये स्टार्टिंग के टाइम पे लगता है। लेकिन जैसे जैसे आप आगे बढ़ते हो तो फिर आपका मेजर फोकस होता है RISK MANAGEMENT के ऊपर कि भाई अगर चीज़ें मेरे से, मेरी जो सोच है उससे अलग जा रही हैं तो मैं क्या करूंगा। और अगर आप इस चीज़ के ऊपर फोकस करने लग गए कि चीज़ें आपकी डायरेक्शन से अलग जा रही हैं तो how you will manage the risk, इसका मतलब you are on the right track, you are on the right path. जैसे कि जिंदगी में आपको पता है कि कभी भी आपको कुछ भी हो सकता है तो आप अपनी फैमिली के लिए टर्म इंश्योरेंस लेके रख सकता हो कि फाइनेंशियली अगर मुझे कुछ हो जाता है तो फैमिली कैसे सर्वाइव करेगी, उनको फाइनेंशियली स्ट्रांग करने के लिए टर्म इंश्योरेंस लेते हो। एक कम प्रीमियम में आपको एक दो करोड़ का इंश्योरेंस मिल जाता है और वो आपके फैमिली के लिए अगर भगवान न करे ऐसा कुछ हो, लेकिन अगर आपको कुछ होता है तो वो आपकी सेफ्टी होगी। इसी तरीके से मान लो अभी कोविड की सिचुएशन आई थी तो बहुत सारे लोगों को मेडिक्लेम की जरूरत पड़ी थी। अगर उनके पास इंश्योरेंस नहीं होगा मेडिकल वाला तो किस तरीके से वो नीचे कितना नुकसान उनको हुआ होगा, जेब से देना पड़ा होगा पैसा, दिया नहीं। तो जो समझदार लोग हैं, जो रिस्क को समझते हैं, तो उन्होंने उसी पे ही, वहीं पे ही मेडिकल इंश्योरेंस लेके रखा होगा। अब यही रियल लाइफ की चीजें आप Stock Market में लगा लीजिए। अब Stock Market में भी तो Stock Market तो बहुत ही ज्यादा अनसर्टिनिटी का काम है, तो यहां पे भी आप हाई प्रोबेबिलिटी सेटअप्स और रिस्क को मैनेज करके चलना है, यही तो काम है। और RISK MANAGEMENT देखिए हर यहाँ पे सेबी, एनएसई, बीएसई, हर कोई आपको कहता है रिस्क को मैनेज करके चलिए, और ये नहीं कि एक दिन में करोड़पति बनने का सोचना है, कोई जरूरत नहीं है, आराम आराम से टेस्ट मैच खेलना है और रिस्क को मैनेज करके चलते रहना है। अब देखिए, अब फॉल एंटिसिपेट करने की हम यहाँ पे बात करते हैं। हम पिछले साल के सिनेरियो को यानी कि 2020 के सिनेरियो को लेके चलेंगे अलग-अलग स्टॉक्स के साथ। अब ये है रिलायंस इंडस्ट्रीज का डेली चार्ट। मैं डेली चार्ट इस, आपको इसीलिए लेके चल रहा हूं क्योंकि जब तक ये फॉल आपको वीकली पे दिखेगा तब तक बहुत बुरा हो चुका होगा। अब ये पीक देख रहे हो अब आप, ये ये तीनों बार प्राइस इस लेवल तक गया, क्लियर कट रिजेक्शन। और आप कहोगे ये रिलायंस इंडस्ट्रीज का स्टॉक है, क्लियर कट रिजेक्शन मतलब आप कहोगे भैया ये ट्रिपल टॉप बन गया, लेकिन निकलने की बारी जब ये कैंडल बनी ना, ये वाली बहुत ही खतरनाक दर्दनाक कैंडल थी। ऑल्दो हमने इस टाइम पे लोगों को पहले ही यहाँ पे मैं कहूँगा एक चेतावनी दे दी थी कि भैया ये कैंडल बनने के बाद सिचुएशन गड़बड़ होने वाली है, निकल सकते हो आप बहुत जल्दी यहाँ पे। तो उसके बाद लेकिन अब देखिए, अब मैं फिर इंपॉर्टेंट बात बताऊँ, ये तो इनिशियलाइजेशन था, जब इस कैंडल के बाद बहुत सारे लोग समझ गए होंगे। अगर इस कैंडल के बाद भी अगर मैं आपको सिचुएशन देखूं, जैसे कि ये दो तीन छोटी छोटी कैंडल बनी, उसके बाद बहुत जबरदस्त फॉल आया और ये 200 का सपोर्ट लिया। बहुत सारे लोग अभी भी सोच रहे होंगे कि निकले या ना निकले। जो समझदार लोग होंगे उनको पता है कि अगर ये इंपल्स बनी है तो इसका करेक्शन 50% या 61% फिब लेवल पे जाएगा। डेफिनेटली डेली पे बियरिश क्रॉस भी बन चुका है, तो एक जंप की उम्मीद हमारी यहाँ पे रहेगी। तो आप ये लेवल देखिए, ये 3 से 4 दिन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट थे निकलने से पहले। लेकिन अगर आप यहाँ पे निकलने से पहले, या मैं फिर मैं कहूँगा आपको अगर शॉर्ट करना है तो ये आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे बैठता है, इस एरिया में आप कहीं पे भी निकल सकते हो। क्लियर कट रिजेक्शन आपको देखने को मिल रहा है। मैं फिब लेवल जरूर ड्रॉ करूंगा ताकि आपको और अच्छे से सीखने को मिले। जब देखिए अभी और हम आरएसआई पे भी चलेंगे, ये पार्ट देखिए, देख रहे हो अब आप, हमने क्या किया यहाँ पे इंपल्स बनाई और इस फिब लेवल को अगर हम देखें 50 से लेके 62% का ये करेक्शन है। मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग देखिए, आपको गया वाह क्या मजेदार सिचुएशन है। हमने क्या किया है, कोई भी रूल हमने नहीं किया। देखिए यहाँ पे मैं आपको ये मार्केट स्ट्रक्चर जो आप बता रहा हूं ना, बहुत सारे लोग कहेंगे भी यहाँ पे कैसे हम ये चीजें, आप कहीं पे भी देखो ये प्राइस एक्शन ये चीजें ये कॉमन है, ये कोई मेरी क्रिएट की हुई नहीं है, ये मेरी क्रिएट की नहीं है। आप बहुत सारे लोग इसको देखोगे, एलियट वेव पढ़ोगे, वाइकॉफ थ्योरी पढ़ोगे, डाउ के फेलियर स्विंग को पढ़ोगे, यहाँ पे आप देखिए नॉन फेलियर स्विंग को पढ़ोगे, ये अपना मार्केट स्ट्रक्चर यहाँ पे ब्रेक हुआ और ये नीचे आया, फिर ये जंप आया, इसी लेवल तक आया, देखिए जंप आया कि नहीं आया, तो आप कहोगे हाँ यार ये तो बहुत ही, ये तो बहुत ही आसान है। आप कहोगे ये बहुत ही आसान है, हमें लोअर लो मिला, फिर लोअर हाई मिला, फिर देखिए धमाका आपके सामने। ये तो हो गया रिलायंस इंडस्ट्रीज का एक स्टॉक। अब इन तीन टॉप पॉइंट को अगर आप देखोगे, आपको और जल्दी anticipate करना है तो जाइए आरएसआई पे। आरएसआई आपकी सारी आरएसआई देखिए, जो आरएसआई के कॉन्सेप्ट हम यहाँ पे 40-60 की रेंज यूज करते हैं, बहुत सारे लोगों को पता नहीं होगा। ये जो रेंज शिफ्ट की थ्योरी दी है बहुत सारे लोगों को पता नहीं होता, और बहुत बड़े बड़े ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट होते हैं जो ना वो इसी चक्कर में यहाँ पे अच्छा खासा अपना मुनाफा कमाते हैं, उनको पता ही नहीं है ये किसने दिया है, ये कहाँ से आया है। ये जो कॉन्सेप्ट है आरएसआई का 60-40 का, 40 से ऊपर सुपर मोमेंटम एरिया, 40 से नीचे बुल बियरिश एरिया, और ये बीच का जो जोन है ये साइडवेज ट्रेंडिंग का एरिया, ये एंड्रू कार्डवेल जी के कॉन्सेप्ट है। आप सर्च कीजिए एंड्रू कार्डवेल जी के आरएसआई के वर्क को सर्च कीजिए तो आपको बहुत अच्छे से वो समझाएंगे कि क्या है, आपको सारा कुछ मिल जाएगा। मैं कुछ अपना नया क्रिएट तो कर नहीं रहा हूँ, ये देखिए बस आपको एजुकेशनल पर्पज के लिए हम ये वीडियोस क्रिएट करते हैं ताकि यहाँ पे बहुत सारे लोग यहाँ पे टेक्निकल एनालिसिस के उनको अवेयरनेस हो जाए। 1 पॉइंट, 2 पॉइंट, 3 पॉइंट और इस पॉइंट को भी ले लेते हैं। अब आप देखिए आरएसआई इक्वल हाई, देखिए price making higher high, RSI making lower high, तो it means this is a kind of divergence, but still there is no Because we are already in a super momentum area. Now you can just see RSI equal highs, RSI lower high, equal highs, RSI lower high. अब देखिए, अब आपको यार ये तो बहुत ही पेन की सिचुएशन आ गई। Here what happened, we went below 40 area, super super bearish area, below 40 area in daily chart Reliance Industries went. आपको कि हाँ यार, now what will happen, this will try to come near to the 60 area for rejection, जो कि हमारा 50 से लेके 62% का आपका करेक्शन होता है इंपल्स के बाद का फिब लेवल की अगर मैं बात करूं, समझ रहे हो, ये fib level retracement and all, ये सारी चीजें मैंने आपको टेक्निकल एनालिसिस की सीरीज में बता रखी है, आप भी मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो और अगर आप, मैं कहूंगा गूगल पे भी सर्च कर सकते हो, डिटेल में ये सारी चीजें पढ़ सकते हो। फिब लेवल की, फिब की रिट्रेसमेंट की सबसे बढ़िया लेवल कौन सी है, फिब एक्सटेंशन, मैं आपको कोई यहाँ पे नई चीज नहीं बता रहा हूँ, लेकिन इसको यूज करना प्रैक्टिस आपकी होने वाली है कि भाई प्रैक्टिस कैसे की जाए। ये देखिए, आप देख रहे हो फॉल क्या हुआ, क्या खतरनाक। तो यहाँ पे मान लो आप शॉर्ट कर रहे हो तो how much is your risk, this is your risk. आपको यार इतना कम रिस्क है, मान लो आप फ्यूचर शॉर्ट कर रहे हो, यहाँ पे ऑप्शंस खरीद रहे हो इस रेंज में, वाह। तो ये सारी चीजें मैं अभी आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि आगे आने वाले टाइम पे हम पीक पे हैं मार्केट के ओवर वैल्यूड सिचुएशन में, तो ऐसी सिचुएशन आपको देखने को मिल सकती है कि बड़ी गिरावट आए या उससे पहले। अब यही चीज अगर आप छोटे टाइम फ्रेम पे देखोगे तो वीकली की करेक्शंस के लिए आप आवरली में 15 मिनट में ये चीज देख सकते हो, मंथली की करेक्शंस के लिए आपको डेली में 15 मिनट, इस छोटे टाइम फ्रेम पे आपको ये पिक्चर क्लियर हो जाएगी। अभी हमने रिलायंस इंडस्ट्रीज लिया, अब मैं टीसीएस को लेता हूं, उसी टाइम फ्रेम पे चलते हैं, उसी एरिया में चलते हैं टीसीएस में जनवरी 2020 के अराउंड में। आप सिमिलर सिचुएशन देखिए, हायर हाई की सिचुएशन यहाँ पे है, ऑलमोस्ट मैं कहूँगा ये काइंड ऑफ सिचुएशन, इसमें तो बहुत ही बढ़िया ये सिचुएशन है। देखिए आपका मार्केट स्ट्रक्चर यहाँ पे ब्रेक हुआ है और ये कहाँ तक गया है, आप देखिए कहाँ तक गया है, कहीं ये स्वीट स्पॉट तक तो नहीं चला गया हमारे। और स्वीट स्पॉट कौन सा होता है हमारा, 70 टू 70, 78 जो हमारा वो होता है, ये देखिए ऑलमोस्ट 78 के आसपास यहाँ पे स्पाइक्स मिली है। स्वीट स्पॉट एग्जैक्टली 70.5 पे हमारे पास होता है। आपको कि वाह क्या मजेदार सिचुएशन बन रही है, देख रहे हो आप इस पार्ट को, मतलब वो करेक्शन, लेकिन अभी रुक जाइए, अभी आप कहोगे यार अब आगे थोड़ा सा और कंफर्म करते हैं। देखिए लो higher lower low, lower high, lower low, और ये जंप देखिए, ये वही जंप है और बियरिश क्रॉस भी बन चुका है, 200 से भी नीचे जा चुका है, और देखिए क्या बुरा सिचुएशन देखने को मिला। आपको यार ये तो बहुत ही बढ़िया बात है। तो ये चीजें आपको धीरे धीरे और बहुत टाइम से अगर आप टीसीएस को देखोगे समझोगे तो बहुत टाइम से ये पीक यहाँ पे बना रहा था और रिजेक्शन क्लियरली इन एरियाज में मिल रही थी, मतलब एक स्ट्रॉन्ग सप्लाई जोन बन चुका था। सप्लाई जोन बनते बनते यहाँ पे देखिए कैसी सिचुएशन आई। यही नहीं, टीसीएस के अलावा मैं आपको इन्फी की तरफ भी लेके चलूंगा और मैं कहूँगा एच डी एफ सी और एच डी एफ सी बैंक की हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। आप इन्फी के स्टॉक्स को देख लीजिए, देखिए ये डेली चार्ट है, हम आपको आर एस आई लेवल पे लेके चलते हैं। देखिए ये आपका price is making higher high continuously and R S I देखिए धीरे धीरे पहले कांस्टेंट था, उसके बाद लोअर हाई और उसके बाद यहाँ पे क्या गया, 40 से बहुत नीचे गया, सुपर बियरिश जोन में जंप आया, यानी कि ऑलमोस्ट 50% के अराउंड का। उसके बाद देखिए फॉल, देख रहे हो आप। अब यही नहीं, अगर टीसीएस में हमने अभी आरएसआई नहीं देखा था, जरा टीसीएस के आरएसआई को भी देख लेते हैं। देखिए टीसीएस के आरएसआई में उस सिचुएशन वहाँ पे देखिए कहाँ तक गए, ये एरिया देखिए पहले ये 40 तक जा चुका था, फिर ये वापस इस एरिया में 60 के अराउंड आके नीचे चले गए। इसलिए मैं आपको कहता हूँ कि एंड्रू कार्डवेल जी के आरएसआई कॉन्सेप्ट को आप पढ़ सकते हो, बहुत अच्छे से उन्होंने 40-60 रेंज शिफ्ट के बारे में बताया, बियरिश मोमेंटम के बारे में, बुलिश मोमेंटम के बारे में बताया, किस तरीके से सुपर मोमेंटम एरिया के बारे में बताया, बहुत अच्छे से उन्होंने एक्सप्लेन कर रखा है और वी ऑल्सो फॉलो हिम मैं कहूँगा। और उसके बाद देखिए क्या सिचुएशन बनी है। और यहाँ पे अब आपको कह रहे तो ये ये मैं आपको अभी सिचुएशन इसीलिए बता रहा हूँ कि प्राइस फॉल को ANTICIPATE आप करते हो तो ये बहुत काम की चीज़ है। ये न केवल बड़े फॉल्स के लिए बल्कि छोटे छोटे करेक्शंस, वीकली के करेक्शंस, डेली के करेक्शंस जब आते हैं तो छोटे टाइम फ्रेम वाइज आप उनको ANTICIPATE करके ट्रेड कर सकते हो, शॉर्ट कर सकते हो, ऑप्शंस के थ्रू, फ्यूचर्स के थ्रू, वो काम की चीज़ होती है। और main important part is the risk management. Even अगर मैं इस टीसीएस को यहाँ पे बेच रहा हूँ, मान के चलो मुझे दिख गया कि भैया ये इस एरिया में आ चुका है, 200 का यहाँ पे रिजेक्शन मिल रहा है और इस कैंडल के लो होते ही मैं इसको 2085 से मैं इसको सेल करना स्टार्ट कर दूंगा। तो I know कि मुझे अगर सेल करना है तो मेरे पास स्टॉप लॉस 2152 से ऊपर का मेरे पास है ही नहीं। यहाँ पे जो बजट है मेरा इतना ही, कहीं अगर ये उससे ऊपर जाएगा I will quit, मैं यहाँ पे एग्जिट करूंगा ही करूंगा भाई। अगर आप देखो इसको, चलिए फिलहाल वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और प्राइस एक्शन सीखते रहिए। Thank you, thank you for watching the video.